आज से पहले मैंने बहुत सारे चीज़ों पे वीडियो बनाया है, चाहे वो योंको हो या फिर किसी मरीन ऑफिसर पे हो या फिर सेवन वॉरलॉर्ड्स पे हो या फिर थ्योरी ले लो, बहुत सारी चीज़ें बनाई है। लेकिन आज तक मैंने कभी भी पूरे मरीन हेडक्वार्टर में जो आते हैं, जो मरीन का पूरा सिस्टम है, उसके ऊपर कभी भी बात नहीं किया। तो यार आज का वीडियो उसी पे होने वाला है कि आखिर मरीन किस तरह से काम करता है। सबसे पहले तो देखो, One piece के वर्ल्ड में तीन सुपर पावर है, जिसमें से एक है four emperors of the sea, फिर सेकंड वॉरलॉर्ड्स जिन्हें अब हटा दिया गया है, जिसकी जगह अब एसएसजी के बनाए गए वो पीएक्स क्या कहते हैं साराफिम ले लेगी, एंड थर्ड मरीन। अब देखो क्या मरीन स्ट्रांग है। बहुत सारे लोग मरीन को अंडर एस्टिमेट करते हैं और बहुत सारे लोग एडमिरल्स को वीक समझते हैं, बट ऐसा नहीं है। मरीन काफी ज्यादा स्ट्रांग है और अभी के टाइम पे मरीन तो बहुत ज्यादा ही स्ट्रांग है, because ये लोग ना एक साथ काम करते हैं बजाय पायरेट्स के। Because अगर तुम देखो योंको के, तो योंको चार हैं और वो चारों का आपस में कोई लेना देना नहीं है। हाँ, लूफी और शैंक्स का थोड़ा अलग सीन है, लेकिन वो दोनों भी अलग-अलग ही हैं और इसी वजह से इनका पावर क्या होता है ना, वो एक जगह सीमित रह जाता है। लेकिन वहीं अगर हम बात करने जाएं मरीन्स की, तो ये सब एक साथ काम करते हैं, इनका एक लीडर भी है और ये सब उसी के अंडर काम करते हैं। और वो बात अलग है कि इनके लीडर को कोई और ऑर्डर देता है। उधर हम लोग जाएंगे पर वो ज्यादा जरूरी नहीं है। तो नीचे से हम लोग ऊपर की तरफ जाएंगे तो सबसे पहला जो आता है ये मरीन के नॉर्मल वाले सोल्जर्स, जिन्हें हर कोई आकर के बजाता रहता है, ये ज्यादा स्ट्रांग नहीं होते हैं, लेकिन मरीन ऑफिसर हैं तो होंगे ही। फिर उसके ऊपर आता है कैप्टन, कैप्टन के ऊपर वाइस एडमिरल और वाइस एडमिरल के ऊपर एडमिरल, और एडमिरल के ऊपर फ्लीट एडमिरल, और फ्लीट एडमिरल के ऊपर है कमांडर। और देखो कमांडर और फ्लीट एडमिरल ये दोनों कहीं और से ऑर्डर पाते हैं और उस पर हम लोग ज़्यादा बात नहीं करेंगे because ये लोग मरीन के हिस्से नहीं है, मरीन से ऊपर हैं और मरीन से ये लोग अलग है। अब हाँ, इस रैंकिंग को देखने के बाद बहुत सारे लोग मेरे बात से डिसएग्री करेंगे कि मैंने बहुत सारे लोगों को यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया, जैसे कि लेफ्टिनेंट कमांडर हुआ या फिर कह लो रियल एडमिरल हुआ जो कि वाइस एडमिरल से नीचे आती है। पर देखो ये रैंकिंग सिस्टम उस बेसिस पे नहीं था, ये रैंकिंग सिस्टम था ऑर्डर के बेसिस पे कि कौन किसको डायरेक्ट जाकर के ऑर्डर देने की ताकत रखता है। अब जैसे फ्लीट एडमिरल को सेलेस्टियल ड्रैगन के अलावा कौन देता है, मेन ऑर्डर तो भाई फ्लीट एडमिरल से मिलता है। वहीं पे वाइस एडमिरल को एडमिरल भी दे सकते हैं और फ्लीट एडमिरल भी दे सकते हैं, गार्प को छोड़ के गार्प किसी की नहीं सुनता। इसके अलावा और भी हैं जो मरीन के साथ ही मिलके काम करते हैं, जो कि है एसएसजी, और एसएसजी का कौन हेड, डॉक्टर वेगापंक। और इसने जो काम किया है ना भाई, क्या ही बोलूं। मरीन के पास आज के टाइम पे जो कुछ भी है डेविल फ्रूट यूजर वाले पायरेट्स को पकड़ने का, चाहे फिर आर्टिफिशियल डेविल फ्रूट बनाना हो या फिर अभी का टाइम पे सेराफिम्स, भाई डॉक्टर वेगापंक ने बहुत कुछ करके दिया है। और अभी के टाइम पे वॉरलॉर्ड वाली जो पावर है, वॉरलॉर्ड सिस्टम बंद होने के बाद भी डॉक्टर वेगापंक के वजह से मरीन के साइड ही है। प्लस मरीन में औहदे भले ही बढ़ते जाते हैं, उस हिसाब से सुपीरियॉरिटी मानी जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर मान लो तुमसे वो वाला बंदा सीनियर है तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो तुमसे ज्यादा स्ट्रांग भी होगा। बिकॉज गार्प को अगर हम लें तो गार्प अभी के टाइम पे वाइस एडमिरल है और वो पहले भी था। वो चाहे तो एडमिरल, फ्लीट एडमिरल, ये सब उसके लिए कुछ नहीं है, उसका इतना रुतबा है, पर फिर भी वो वाइस एडमिरल भी है। साथ ही साथ वो कितना स्ट्रांग है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। पायरेट किंग गोल्डी रॉजर के साथ बराबर का फाइट कर पाना ऐसा नॉर्मल बंदे के बस की बात नहीं है और ये अपने मन की करता है। फिलहाल के टाइम पे करंट जो फ्लीट एडमिरल है वो है अकाइनो, और इसके फ्लीट एडमिरल बनने के बाद इसके हाथ से सारी चीजें दूर हटती हुई नजर आई। जैसे ही ये फ्लीट एडमिरल बना, एक एडमिरल मरीन का काम छोड़ के पायरेट के साथ हाथ मिला लिया। मुझे जहां तक लगता है वो फ्यूचर में उसको धोखा देगा, वो मरीन का ही जासूस बना हुआ है, ऐसा मेरे को लगता है। लेकिन फिर भी यार ये तो हुआ ना। साथ ही साथ जैसे ही वॉरलॉर्ड सिस्टम बंद हुआ, इसको प्रॉफिट भी हुआ, नुकसान भी हुआ। प्रॉफिट के तौर पे एसएसजी ने न्यू पीएक्स वाले जो रोबोट है जिसे सेराफिम कहा गया वो दे दिए, जो कि काफी ज्यादा स्ट्रांग है। बट इन्होंने वॉरलॉर्ड में जो वो सात जो काफी ज्यादा खतरनाक स्ट्रांग पायरेट्स आते थे वो इनके हाथ से चले गए। सबसे ज्यादा नुकसान तो इनको हॉकाई का हुआ होगा, बिकॉज नो डाउट यार हॉकाई मीहॉक एक योंको लेवल कैरेक्टर है। प्लस जैसे ही ये फ्लीट एडमिरल बना, जॉय बॉय तक आ गया और बहुत सारी चीजें हुई यार। ऐसा लगता है अकाइनो के हाथ से सिचुएशन हैंडल नहीं हो पा रहा है। वो ट्राई तो कर रहा है पर कुछ ना कुछ उल्टा हो ही जाता है। और अभी के टाइम पे ऐसा ही होगा बिकॉज One Piece अपने फाइनल स्टेज की तरफ है, तो ये सारी चीजें तो यार होंगी ही होंगी और फ्यूचर में और भी होंगी। बट अकाइनो ने कहा है उसको घंटा फर्क नहीं पड़ता, वो जवाब देगा। खैर बात करते हैं थोड़ा गार्प को लेके, बिकॉज मरीन के पास गार्प जैसा भी बंदा है जो इनका ट्रम्प कार्ड है। भले ये अपने मर्जी की करता है लेकिन इसकी इतनी ज्यादा रिस्पेक्ट है। प्लस ये जिस साइड हो जाता है सामने वाले का तो हौसला ऐसे ही बढ़ जाता है। और एक बात, मरीन के पास इंटेलिजेंट कैरेक्टर्स की भी कमी नहीं है। डॉक्टर वेगापंक तो है ही, उसको साइड पे रखते हैं क्योंकि वो एक नेक्स्ट लेवल बीइंग है। बट ऐसे अगर हम लोग टैक्टिक्स की बात करें, अगर वॉर हो तो भाई प्लान बनाना, कैसे सामने वाले को घेरना है, वो सारी चीजें सेनगोकू से बेटर कोई नहीं कर सकता। भले ये फ्लीट एडमिरल के पोस्ट से हटा है पर अभी भी ये मरीन की हेल्प कर रहा है। इसके अलावा ये बुढ़िया भी है जो कि गार्प सेनगोकू के एरा से ही बिलोंग करती है। और भी बहुत कुछ है। अभी के टाइम पे मरीन अगर हम लोग देखने जाएं तो मरीन के पास पावर ज्यादा है, अगर अच्छे से वो लोग हैंडल करना चाहें तो सिचुएशन को हैंडल कर सकते हैं।
बस अकाइनो को थोड़ा दिमाग दौड़ाने की जरूरत है और वो ट्राई कर रहा है सिचुएशन को हैंडल करने का। अरे हाँ, एक और बात तो मैं बात करना भूल गया, बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में वरना बोलेंगे कि भाई तुम सीपी जीरो को भूल गए। देखो सीपी जीरो, सीपी नाइन ये लोग मरीन से अलग है, बिकॉज ये सीधे यार ऑर्डर जो फॉलो करते हैं वो सेलेस्टियल ड्रैगन या फिर पांच बुड्ढों का करते हैं, तो इस वजह से हम इन्हें डायरेक्ट कंसिडर नहीं करेंगे मरीन के अंडर, बिकॉज मरीन के अंडर जो भी आता है वो एक तो कमांडर का बात सुनता है वरना फ्लीट एडमिरल का बात सुनता है। हाँ भले ये कमांडर और फ्लीट एडमिरल पांच बुड्ढों का बात सुनते हैं, बट ये सब इसी के अंडर आते हैं। और एक बात, जो एसएसजी है वो अंडर नहीं आता, अलायंस टाइप है, उसके साथ मिलके काम करता है, ये साइड से हेल्प करने वाला है। वैसे मुझे जहां तक लगता है जितना बात मुझे करना था मैंने कर लिया। अब तुम सब जो है कुछ सवाल पूछना चाहो तो पूछ सकते हो, मैं तुम्हारे सवाल को जवाब देने का ट्राई करूंगा। वीडियो पसंद आया लाइक करना है करो, नहीं करना मत करो। चैनल पे नया आएगा इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना अगर तुम फ्यूचर में ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो तो। साथ ही साथ यार अगर कोई टॉपिक है तो कमेंट बॉक्स खाली है, दे सकते हो। और हाँ यार इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।